Hello friend, welcome back to top three world. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही ज़्यादा काम के चार आइडिया और वो भी बहुत ही ज़्यादा कम मेहनत में और एकदम फ्री में, जो कि आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे और आपके लिए यूज़फुल है आपके घर के लिए। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं हम आज का वीडियो। तो सबसे पहले आइडिया के लिए देखिए, अगर आप भी इस तरीके से बेडशीट ख़रीदते हैं, कोई भी अच्छी कंपनी की आप कोई भी बेडशीट ख़रीद ले, लेकिन ये थोड़ी सी कम पड़ती है टक करने के लिए। तो देखिए, मैंने भी एक बेडशीट ख़रीदी है, लेकिन वो थोड़ी सी कम पड़ रही है, तो मैंने ले ली है एक पुरानी बेडशीट। और बेडशीट को देखिए इस तरीके से मैंने कट कर लिया है, समथिंग नाइन इंच जितना, और ये लंबाई इसकी जो हमारी बेडशीट है उतनी ही आपको रखनी है। तो देखिए इसकी चौड़ाई जो है वो मैंने नाइन इंच ली है, आप टेन या ट्वेल्व भी ले सकते हैं। इस तरीके से एक सीधा बेल्ट मैंने कट कर लिया और एक साइड से लेकर दूसरी साइड तक मैं सिलाई कर लूँगी। इसी तरीके से इसकी सामने वाली साइड के लिए भी मैंने एक बेल्ट कट कर लिया है, इसके ऊपर रख दिया है। राइट साइड के ऊपर इस तरीके से हम राइट साइड को मैच करते हुए रखकर सीधी सिलाई कर लेंगे। उसके बाद साइड में देखिए थोड़ा सा एक्स्ट्रा कपड़ा रखा था, तो उसे इस तरीके से हम यहाँ पर डबल फोल्ड करके सिलाई कर लेंगे। उसके बाद इसके सामने वाली साइड पर भी हम डबल फोल्ड कर लेंगे। तो इस तरीके से आपको कर लेना है। तो यहाँ पर इस तरीके से मैंने सिलाई करने के बाद यहाँ सभी साइड पर फोल्ड करना है और यहाँ पर भी देखिए जो सिलाई उठी हुई दिख रही है उसे दबाते हुए एक सिलाई हम कर लेंगे और जो कपड़ा हमने अटैच किया था उसी साइड पर कपड़े को मोड़ कर हमें सिलाई करनी है। तो देखिए इस तरीके से यहाँ पर मैंने अटैच कर लिया है, साइड से भी फोल्ड कर लिया है। तो इस तरीके से ये हमारी बेडशीट एक साइड से लंबी हो गई। इसी तरीके से मैंने दूसरी साइड पर भी एक कपड़े को अटैच कर लिया है, यानी कि एक पुरानी बेडशीट का ही कपड़ा ले लिया है और उसे अटैच कर लिया है, प्रेस्टीज कर लिया है, फोल्ड भी कर लिया है। तो देखिए इस तरीके से हमारी बेडशीट हो गई है लंबी, इजीली हम इसे टक कर सकते हैं अंदर की तरफ। और कितने भी इसके ऊपर बच्चे उछल कूद कर ले, कितना भी हम इसका यूज़ करें, पर ये बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलेगी। ऐसे क्या होता है ना कि बहुत जल्दी से ये बाहर आ जाती है और हम कितना भी बार बार इसे ठीक करते रहे लेकिन ये गंदी ही दिखती रहती है। तो इससे आसान यही है तरीका, एक बहुत ही प्यारा सा तरीका कि आप लोग थोड़ा सा कपड़ा यहाँ पर ऐड कर लीजिए, फिर चाहे कितनी भी इसका यूज़ हो जाए लेकिन ये बिल्कुल भी अपनी जगह से नहीं हिलती है और बिल्कुल भी बेडशीट आपकी ख़राब नहीं होगी लंबे टाइम तक। अब देखते हैं नेक्स्ट आइडिया। तो इस तरीके के डोर मैट हम सभी के पास होते हैं और ये हम लोग अच्छा खासा यूज़ कर ले, उसके बाद यहाँ नीचे की साइड से ही ख़राब हो जाता है, ऊपर की साइड से बहुत अच्छा होता है। तो ये वाला डोर मैट भी मेरा ऊपर की तरफ से बहुत अच्छा है, अभी भी ये चल सकता है, लेकिन यहाँ नीचे की साइड से पूरा ये ख़राब हो गया है, पूरा ये पपड़ी की तरह ये निकल रहा है। तो इसके लिए मैंने एक जुगाड़ किया है जो मैं आपसे भी शेयर कर रही हूँ, आई होप आपको भी ये यूज़फुल होगा। मैंने एक पुराना टॉवेल ले लिया है, इस टॉवेल को और जगह पर भी मैंने इस्तेमाल किया, हुआ था और बचा हुआ कपड़ा था उसे मैंने जॉइंट करके इसी के साइज़ का रेडी कर लिया है। बस सभी साइड से मैंने समथिंग वन वन इंच जितना एक्स्ट्रा फैब्रिक रखा है। जो एक्स्ट्रा फैब्रिक रखा था उसे देखिए हम सभी साइड से इस तरीके से अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और यहाँ पर नीचे देखिए एक साइड पहले मैं लंबी साइड से स्टार्ट करूँगी तो इस तरीके से फोल्ड करके रख दिया है, मैंने सेट कर लिया है। अब मैंने सुई धागा लिया है और इस तरीके से देखिए दूसरी साइड से भी फोल्ड करके पकड़ेंगे हम और यहाँ किसी भी एक साइड से आपको इस तरीके से टाँके लगाना शुरू करना है। आप चाहें तो यहाँ पर सिलाई मशीन का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर आपकी सिलाई मशीन इस तरीके के मोटे कपड़े के ऊपर नहीं चल रही है या फिर आप इस तरीके के कपड़े के ऊपर नहीं सिलना चाहते हैं या फिर आपके पास मशीन नहीं है तो आप इस तरीके से देखिए यहाँ पर सिर्फ आपको सुई धागा लेना है और यहाँ एक साइड से टाँके लगाना शुरू करना है और पूरे में चारों ओर यहाँ पर कपड़े को फोल्ड करते हुए हम सिलाई कर लेंगे। जो टॉवल का फैब्रिक था वो भी यूज़ किया हुआ था तो सॉफ्ट था और ऊपर वाला डोरमेट भी सॉफ्ट था, तो बहुत ज़्यादा इजीली मैंने चारों ओर इसे सिल लिया है। तो देखिए बहुत ज़्यादा अच्छे से ये मेरा डोरमेट रेडी हो चुका है और अभी भी ये काफ़ी लंबे टाइम तक मेरा चल जाएगा। और अभी मानसून आने वाला है तो मानसून में बहुत ज़्यादा डोरमेट की हमें ज़रूरत पड़ती रहती है क्योंकि ये जल्दी से सूखते नहीं हैं और बहुत ज़्यादा गीले होते रहते हैं, गंदे होते रहते हैं। तो इस तरीके से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब देखते हैं आइडिया नंबर थ्री। तो हम सभी के घर में इस तरीके के ऑयल के कंटेनर होते ही हैं और इसे हम जब नीचे ऐसे ही रख देते हैं तो यहाँ पर नीचे बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है, ऑयली हो जाता है, जिसे साफ़ करने में भी बहुत टाइम लगता है। तो इसकी जगह पर आप क्या कर सकते हैं, इस तरीके की जो थैली होती है ना, हम डीमार्ट में जब भी शॉपिंग करते हैं तो अक्सर वो मिल जाती है हमें और ये बहुत ज़्यादा मजबूत होती है, छोटी बड़ी अलग-अलग सभी साइज़ की ये होती है। तो आपके कंटेनर के नीचे इजीली आ जाए, अच्छे से फिक्स हो जाए, उस तरीके की बैग आपको लेनी है और इस तरीके से आपको कंटेनर के नीचे रख देनी है। तो देखिए बहुत ही अच्छे से इसके साइज़ का आ गया, हमें कुछ भी करने की ज़रूरत ना पड़ी और ये हमारा यहाँ पर बिल्कुल भी गंदा नहीं होगा और ये पॉलीथीन बहुत ज़्यादा ईजिली सरक भी जाती है। तो अगर आपको इसे मूव करना है, आगे लेकर आना है या फिर पीछे धक्का मारना है तो बहुत ज़्यादा ईजिली हो जाएगा। तो देखिए एकदम फ्री में हमारा काम हो जाएगा, बहुत आसान और कितना काम कम भी हो जाएगा क्लीनिंग का। तो आप इस तरीके से इस बैग का इस्तेमाल कर सकते हैं और यहाँ पर देखिए जो भी गंदगी हो रही है वो हमें बार-बार क्लीन नहीं करना पड़ेगा, आप जब चाहें तब थैली को चेंज कर सकते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट आइडिया जो को इसी से मिलता जुलता है, इसी थैली का हम इस्तेमाल करेंगे। तो देखिए किचन में या बाहर कहीं पर भी इस तरीके के ऑर्गेनाइज़र का हम इस्तेमाल करते रहते हैं। तो यहाँ पर भी ये बहुत ज़्यादा गंदे हो जाते हैं, धूल मिट्टी इसके ऊपर लग जाती है या फिर ऑयल या घी के नीचे हम रखते हैं तो पूरा चिकना हो जाता है। तो यहाँ पर भी देखिए कितनी डस्ट जमा हो गई है। तो अगर आप बार-बार इसे भी क्लीन नहीं करना चाहते हैं तो इस तरीके को इसी के साइज़ की आपको बैग को कट कर लेना है। देखिए मैंने बैग को इसी के साइज़ का कट कर लिया, दोनों साइड से निकाल दिया, थोड़ा सा एक्स्ट्रा था वो, और इस तरीके से मैं यहाँ पर नीचे रख दूँगी। बहुत ही ज़्यादा मजबूत होती है ये बैग, तो जल्दी से ख़राब नहीं होगी और आपको बार बार क्लीनिंग नहीं करनी पड़ेगी। जब चाहे तब आप इसे इजीली चेंज कर सकते हैं। तो है ना, इस तरीके के बहुत सारे कंटेनर होते हैं हमारे घर में जिसके नीचे आप इसे रख सकते हैं। सो आई होप ये छोटे छोटे आइडिया है लेकिन बहुत ही ज़्यादा काम के हैं। आपके घर के छोटे छोटे कामों में आपका टाइम बचा सकते हैं, आपके पैसे बचा सकते हैं। सो आई होप दोस्तों आज का वीडियो आपके लिए यूज़फुल होगा और आपको बहुत पसंद आया होगा। कौन सा आइडिया आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगा कमेंट ज़रूर करना। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है, यूज़फुल लगा है तो लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर करना, और आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। ऐसे ही और यूज़फुल वीडियो के साथ हम फिर मिलेंगे दोस्तों, तब तक के लिए जय भारत।